Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे भाई जो Jharkhand women T twenty trophy के जो कि मैच होने वाला है यहाँ से Dhanbad Daffodils women's versus Bokaro Blossom women's के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। PITCH REPORT देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार कि इस फाइनल मैच में, यानी कि ये मैच फाइनल होने वाली है, आखिरी मैच है इस टूर्नामेंट की, बहुत अच्छा हमने विनिंग कर लिया है इस टूर्नामेंट में, पूरी टूर्नामेंट में। तो कल ये आखिरी टूर्नामेंट भी होने वाली है, तो देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये टूर्नामेंट तो खत्म हो गई, लेकिन यहाँ से कल से मिजोरम टी ट्वेंटी शुरू होने वाली है, उसके मैचेस के सारे वीडियोस आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ से शारजा टी ट्वेंटी, यहाँ से, अ, स्पाइस टी टेन के वीडियोज़ मिल जाएंगे, साथ में आईपीएल की भी पूरी अपडेट मिल जाएगी। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में यहाँ से नामीबिया का वीडियो भी मिलने वाला है। अ, इसके बाद तुरंत आपको नामीबिया और युगांडा का टी ट्वेंटी का वीडियोज़ आपको मिल जाएगा। तो बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच कर दिया, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर सर्च करेगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिलेगा। सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें इस मैच की तो यह मैच सुबह में नौ बजे J S C international stadium complex Ranchi में खेला जाएगा। बैटिंग फ्रेंडली पिच है, लेकिन वुमन मैचेस में अभी तक तो कोई ज़्यादा स्कोर हुआ नहीं है, तो नब्बे से एक सौ दस रन के आसपास स्कोर एक्सेप्टेबल है, इससे ज़्यादा स्कोर शायद ही बन सकता है। बाकी चेजिंग रिकॉर्ड की बात करूँ तो कभी-कभी पिछले कुछ रिकॉर्ड्स में देखा गया है इक्वली आंकड़े देखे गए, लेकिन फिर भी मुझे थोड़ा सा डाउट यह है कि जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले चेजिंग करना पसंद कर सकती है। वे हालांकि आज की जो सेमीफाइनल मैच थी वहां पर टीम जो, अ, टीम ने टॉस जीत के पहले बैटिंग पसंद की थी, लेकिन उनको हार का सामना करना पड़ा। तो शायद I think कि शायद कल, अ, टीम टॉस जीत के पहले फील्डिंग करना पसंद कर सकती है। अ, बोकारो ब्लॉसम्स वुमेंस की बात करें तो अ, अभी तक तीन मैच खेल चुकी है यहाँ से धनबाद के सामने। धनबाद के सामने तीन मैच खेल चुकी है, जिनमें से दो मैच यहाँ से धनबाद जीती है और एक मैच यहाँ से बोकारो ब्लॉसम्स वुमेंस जीती है। तो एक बार फिर से यहाँ से बोकारो वुमेंस जो है पिछले कुछ मैचेस में इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। अ, वैसे ओवरऑल आप देख सकते हो ग्यारह मैच के अंदर छः मैच जीत के आ रही है, तो पिछले कुछ मैचेस का परफॉर्मेंस उनका काफ़ी अच्छा रहा। आज की, अ, सेमीफाइनल मैच में भी तगड़ा परफॉर्मेंस दिया था। अ, ममता कनौजिया जैसे बैटिंग सेक्शन से हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। कोमल कुमारी को इस मैच के लिए आप लेके जा सकते हो, क्यों लेके जा सकते हो इसके भी, इसके बारे में हम लोग लास्ट में जब टीम बनाएंगे तब, अ, इसके बारे में बात कर लेंगे। बाकी ममता कनौजिया हमारी टीम में रहने वाली है। बाकी यहाँ से दुर्गा मुर्मू आपको बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से एडवांटेज दे सकती है। <clears throat> अभी रिसेंटली उनका बैटिंग से परफॉर्मेंस नहीं आया है, हालांकि दो मैच में फेल रहे, इसके बाद 51 रन का स्कोर किया। इससे पहले भी बड़े स्कोर दो बार तैंतीस पहली शुरुआत की दोनों ही मैच के अंदर, यहाँ पर चौबीस किया, यहाँ पर छत्तीस किया। तो इनके पास क्षमता है बड़े स्कोर करने की और यहाँ से कल होने वाली है फाइनल मैच। और फाइनल मैच में यानी कि बड़ी मैच की बड़ी प्लेयर है यहाँ से दुर्गा कुमारी मुर्मू। इससे पहले भी ये टूर्नामेंट शुरू हुई, इससे पहले भी फाइनल वाली मैच के अंदर 49 रन बना के आ रही है। I think कौन सी टूर्नामेंट थी इससे पहले जो भी टूर्नामेंट वो खेली है यहाँ से दुर्गा मुर्मू, वहाँ पर बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देती हुई आ रही है। तो बड़ी मैच की बड़ी प्लेयर है और यहाँ से आ, कल फाइनल मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस दे सकती है यहाँ से। तो एज अ प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी पिक रहने वाली है। ये वाला परफॉर्मेंस रिपीट हो सकता है इनका, I think मुझे लगता है तब तक। रितु कुमारी लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले, इससे पहले दो मैच के अंदर फेल रही, इससे पहले दो विकेट निकाल दिए थे। तो I think शायद <laughs> अगली मैच के अंदर लॉजिकली देखने के लिए जाए तो वह फेल रह सकती है, लेकिन यार लॉजिकली है, बाकी वैसे हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक बन सकती है ऐसे रितु कुमारी। रिनी बर्मन, इनको मैं पिछली चारों ही मैच से बोल रहा हूँ कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए। आज मैंने उनको कैप्टन भी बनाया था, लेकिन लास्ट आखिरी वक्त पर, सॉरी वाइस कैप्टन बनाया था और आखिरी आखिरी वक्त पर मैंने वाइस कैप्टनशिप चेंज की थी, वरना यहाँ से ग्रैंड लीग में एक अच्छा खासा रैंक मेरा हो सकता था, लेकिन इनको वाइस कैप्टनशिप छोड़ने की वजह से थोड़ा बहुत मुझे नुकसान झेलना पड़ा था। बाकी काफ़ी अच्छी प्लेयर्स हैं, Rini Burman very important pick रहने वाली है। यहाँ से गरिमा सिंह, संजू पटेल, यहाँ से रिया राज, इन तीनों ही प्लेयर को लेने का कोई मतलब बनता नहीं, बिल्कुल फॉर्म में नहीं है। हालांकि संजू पटेल ने तो दो बार परफॉर्मेंस दे चुका है अच्छा वाला, लेकिन यहाँ से इन दोनों प्लेयर का अभी तक कोई भी अच्छा परफॉर्मेंस आया नहीं। हालांकि रिया राज की बात करूँ तो ये आपको कैचिंग से स्टंपिंग से अच्छे पॉइंट्स दे सकती है, क्योंकि विकेट कीपिंग करवा लेती है। अभी ये बात करते हैं यहाँ से अनुष्का परमार की। अभी देखो यहाँ पे उन्होंने दो विकेट निकाले तो इनको विकेट नहीं मिली, यहाँ से दो विकेट निकाले विकेट नहीं मिली, यहाँ से दो विकेट निकाले लास्ट मैच के अंदर विकेट नहीं मिली। इसका मतलब अगर लॉजिकली देखने के लिए जाए तो अगली मैच के अंदर दो विकेट जरूर निकालनी चाहिए। लेकिन फिर भी एक बार फिर से कहूँगा, जैसे यहाँ से इनके बारे में बताया मैंने रितु कुमारी के बारे में, तो ये जो सिर्फ लॉजिकली बात है, लेकिन अगर ऐसा ही कुछ रहा तो मैं यहाँ से वैसे भी मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छी लगी है ऐसे प्लेयर अनुष्का परमार, मैं इनको इनके साथ जा सकता हूँ। पंद्रह मैच के अंदर नौ विकेट से ओवरऑल, लेकिन परफॉर्मेंस अच्छा लग रहा है, मैं इनके साथ जरूर जाऊंगा, एज अ प्लेयर मैं जरूर ट्राई करूंगा। Simran Singh Simran Manchuri very important pick. बात करते हैं ऐसे प्रीति तिवारी के। प्रीति तिवारी पिछली तीन चार मैच से उनको विकेट नहीं मिल रही है, इससे पहले दो मैच में उन्होंने दो बार दो दो विकेट निकाला हुआ है। अभी देखो आ, आपके पास दो चॉइस होने वाली है, ऐसे अनुष्का परमार या फिर ऐसे प्रीति तिवारी, दोनों में से किसी को लेना है तो मैं यहाँ से ज़्यादा प्रीफर यहाँ से अनुष्का परमार को कर सकता हूँ। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करें तो प्रीति तिवारी और दुर्गा मुर्मू स्टार्टिंग में आएंगे और डेथ ओवर्स में यहाँ से रितु कुमारी और यहाँ से रिनी बर्मन दोनों डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की थी लास्ट मैच के अंदर। चारों चार जो ओवर्स थी, चारों ही ओवर्स यहाँ से दो दो ओवर्स इन दोनों ने प्लेयर्स ने की थी, तो यहाँ से एक बार फिर से हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक बन सकती है। बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टेट्स टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो शायद ही कोई खेल सकता है क्योंकि आखिरी मैच के अंदर टीम चेंजेस करना पसंद नहीं करेगी।
धनबाद डफोडिल्स ने अभी तक 11 मैच खेले, जहां से 8 मैच वो जीत के आ रही है, तीन मैच हार के आ रही है। और यहां से इस टूर्नामेंट की बात करें तो अभी तक का सबसे अच्छा परफॉर्मेंस जो रहा है वो यहाँ से धनबाद डफोडिल्स का रहा है। पुष्पा महा तो पिछली दो या तीन मैच से नहीं खेल रही है, इससे पहले खेली थी तो यहाँ से ओपनिंग करवा रही थी। चांस है मुझे लग रहा है अगली मैच के अंदर एक बार वापस टीम उनको मौका दे सकती है, इसके लिए मैंने उनको ऊपर ही मेंशन किया हुआ है। बाकी सुलेखा कुमारी और यहाँ से श्रेया झा दोनों ओपनिंग कर रहे हैं, लेकिन श्रेया झा का परफॉर्मेंस आप देख सकते हो इतना कुछ खास रहा नहीं। तो I think शायद आ, कल पुष्पा महातो एक बार फिर से खेलती हुई नजर आ सकती है, या फिर यहाँ से इनको कोई इंजरी इश्यू हो सकता है, क्योंकि I think शायद आज भी सेमीफाइनल मैच थी और सेमीफाइनल जैसे बड़े मुकाबले में यहाँ से उनको खेलने का मौका नहीं मिला। नहीं सॉरी, यहाँ से धनबाद तो सीधा यहाँ से फाइनल में आ गई थी, तो शायद कल वापस एक बार फिर से यहाँ से पुष्पा महातो खेलती हुई नजर आ सकती है दूसरे नंबर पर। सुलेखा कुमारी I think शायद ओपनिंग में कंटिन्यू कर सकती है। मोनिका मोनिका मुर्मू की बात करें तो बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से तगड़ा परफॉर्मेंस पिछली दोनों ही मैच के अंदर दिया है, तो एज ए प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट, इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस रहने वाली है। Khushboo Kumari as a player हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेगी। अभी देखो यहाँ पर भी उन्होंने भी दो मैच के अंदर फेल रहे थे और लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाल दिए, तो लास्ट मैच के अंदर इनका भी सिलेक्शन थोड़ा सा कम था और हमने उनको लेके गए थे। आरती कुमारी इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, हर एक मैच के अंदर विकेट निकाला, अभी तक सिर्फ दो मैच को छोड़ दे अगर तो सारी मैच के अंदर विकेट लेती हुई आ रही है, तो ये तो आरती कुमारी तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। अभी जया कुमारी विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेगी आपको, बैटिंग से काफ़ी नीचे आती है, तो इनके बारे में थोड़ा सा यहाँ से डाउटफुल रहने वाला है और इनके बारे में लास्ट में बात करते हैं। बाकी नीलम मेहता को लेने का कोई मतलब बनता नहीं, इससे पहले वो थोड़े से ऊपर भी बैटिंग कर चुकी है, लेकिन परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं रहा। अभी बॉलर्स में काफ़ी सारी दिक्कतें होने वाली, लेकिन यहाँ से श्रेया श्रेयांशी और मुस्कान कुमारी इन दोनों प्लेयर को लेने का कोई मतलब बनता नहीं। बाकी अंजलि दास और यहाँ से शांति कुमारी, दोनों में से अगर किसी को प्रीफर मैं करता हूँ तो यहाँ से शांति कुमारी को। परफॉर्मेंस देख सकते हो आप, पिछली छः मैच से लगातार विकेट निकालती हुई आ रही, लेकिन इससे पहले उनको तीन मैच के अंदर सॉरी एक मैच के अंदर विकेट नहीं मिला, यहाँ से एक विकेट मिला और यहाँ से एक विकेट नहीं मिला, यानी कि अभी तक सिर्फ तीन, तीन मैच के अंदर उनको विकेट नहीं मिला है। और बाकी सेम प्रदर्शन यहाँ से कभी भी अंजलि दास भी दे सकती है, कभी भी दो विकेट एक साथ में निकाल सकती है। तो ये कुछ डिफरेंशियल पिक अगर चाहे तो यहाँ से अंजलि दास, बाकी सेफ पिक चाहे तो यहाँ से शांति कुमारी मैं प्रीफर करूँगा। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करें तो शांति कुमारी और यहाँ से खुशबू कुमारी, और डेथ ओवर्स की बात करें तो यहाँ से आरती कुमारी, शांति कुमारी, मोनिका मुर्मू और यहाँ से अंजलि दास ने डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की थी। बेंच से अगर कोई खेलेगा तो इनके स्टेट्स टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। आइए चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटेसी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ से सुलेखा कुमारी को मैं पिक करूंगा क्योंकि ओपन कर रही है। जया कुमारी पहले ओपनिंग करती थी लेकिन अभी काफ़ी नीचे बैटिंग कर रही है, तो इसके लिए मैंने यहाँ से सुलेखा कुमारी को लिया है। बाकी जया कुमारी यहाँ से ओपन विकेट कीपिंग करवा सकती है। बैटिंग सेक्शन से यहाँ से खुशबू कुमारी को लिया हुआ है, ममता कनौजिया और यहाँ से के कुमारी मीन्स यहाँ से कोमल कुमारी को लिया है। कोमल कुमारी की जगह पर हम लोग यहाँ से ए आर कुमारी यानी कि रितु कुमारी के साथ जा सकते हैं, लेकिन क्रेडिट इशू बहुत है। तो इस क्रेडिट इशू का यहाँ से सॉल्यूशन है मेरे पास एक ऐसी एप्लीकेशन जहाँ से आपको क्रेडिट इशू यहाँ से नहीं आएगा। तो अगर आप सेफ जाना चाह रहे हो और यहाँ से इस मुश्किल भरी जो क्रेडिट इशू वाली सिस्टम है उससे अगर आपको पनाह चाहिए तो आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए। वहाँ पर पिन मैसेज के अंदर, यहाँ से पिन मैसेज के अंदर मैंने एक एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, आप एप्लीकेशन से ज्वाइन हो सकते हो। वो काफ़ी कम वहाँ से आपको लेस एंट्री फीस दिखेगी, यानी कि यहाँ से एंट्री फीस भी काफ़ी कम है। यहाँ से एक सौ पाँच रुपये में यहाँ से दो सौ वाला हेड टू हेड है, तो यहाँ से दो सौ बासठ रुपये में यहाँ से एक हज़ार वाला जो चार मेंबर वाला लीग है यहाँ से दो सौ बासठ रुपये यानी कि टू सिक्सटी टू रुपीज़ में यहाँ से एक हज़ार रुपये आप विन कर सकते हो। तो ये सारी जो कम है वहाँ से आपको एप्लीकेशन का लिंक पिन मैसेज में मिल जाएगा टेलीग्राम में, तो टेलीग्राम से जुड़ जाइए, वहाँ से लिंक से डाउनलोड कर दीजिएगा, क्योंकि कल की मैच के अंदर आपको यहाँ से क्रेडिट इश्यू का सामना ना करना पड़े। तो क्रेडिट इश्यू अगर नहीं आएगा तो मैं यहाँ से कोमल कुमारी की जगह पर यहाँ से रितु कुमारी को ही लूँगा। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ से मोनिका मुर्मू, डी कुमारी, यहाँ से ए कुमारी और यहाँ से ए परमार को मैंने पिक किया हुआ है। अभी ए कुमार हमारे लिए ये जो है वो डिफरेंशियल पिक बन सकती है। इनकी जगह पर आप किसको ले सकते हो, यहाँ से रितु कुमारी को अगर लेना तो एक बार फिर से अनुष्का परमार, परमार को निकाल के भी नहीं आएगी, तो इनको अगर लेना तो यहाँ से आरती कुमारी को ही आपको ड्रॉप करना पड़ सकता है। बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से शांति कुमारी, आर बर्मन और यहाँ से एस मंसूरी यानी कि सिमरन मंसूरी हमारी टीम में रहने वाली है। बाकी प्रीति तिवारी को आप ले सकते हो और यहाँ से अंजलि दास के ऊपर ट्राई कर सकते हो। बाकी टीम कुछ इस तरह से रहेगी, कैप्टन हमारी रहेगी यहाँ से दुर्गा कुमारी मुर्मू और यहाँ से मोनिका मुर्मू, हमारे दोनों ही मुर्मू बहनें यहाँ से आपका कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी रहने वाली है। आप उनको रोटेट भी कर सकते हो और यहाँ से कुछ रिस्क करना चाहो तो इन दोनों को रोटेट भी कर सकते हो। तो अभी के लिए कुछ इस तरह से टीम है, लेकिन याद रही ये वाली बंदी भी आपको कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए जरूर ट्राई करनी है यहाँ से रिनी बर्मन को। तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो लिंक से जाके ज्वाइन हो सकते हो। और यहाँ से अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी करते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।